चोट तो सबको लगी है। अरे अरे, दिल की चोट की नहीं बल्कि शरीर के चोट की बात कर रही हूँ। नहीं समझे? तो उसके लिए तो आपको वीडियो देखना पड़ेगा। नमस्कार, मैं प्रिया सुयाल और आज हम जानेंगे हमारे शरीर में जो नीले निशान हो जाते हैं, जिसे हम नील पड़ना भी बोलते हैं, उसका क्या कारण है। अक्सर हमें चोट के निशान देख के याद आता है कि अरे हमको कभी चोट भी लगी थी, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जो नील पड़ जाता है और हमें पता ही नहीं चलता कि वो चोट लगी कब, कहाँ लगी और कितनी पुरानी है। और जो छोटे बच्चे होते हैं, अगर उनके शरीर पे नील पड़ जाए तो उनकी माताएं तो और परेशान हो जाती हैं कि हमारे बच्चे को बहुत ज़्यादा चोट लग गई। और ये चोट का निशान सिर्फ नीला ही नहीं, कभी लाल, कभी पीला, तो कभी ब्राउन होता है। ठीक वैसे ही रंग बदलता है जैसे वो टॉक्सिक लोग बदला करते थे जो आपकी ज़िंदगी में थे। लेकिन इसका कारण क्या है, तो चलिए जानते हैं। नील पड़ने का कारण है हमारे शरीर में मौजूद ब्लड कैपिलरीज का टूट जाना। कैपिलरीज हमारे शरीर में मौजूद छोटी-छोटी पतली-पतली ब्लड वेसल्स होती है जो कि हमारे बॉडी सेल्स तक ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट्स और ब्लड को सप्लाई करती हैं। और जब ये टूट जाती है तो वहाँ का खून बाहर आ जाता है और इंटरनल ब्लीडिंग होने लगती है। हमारे शरीर में रेड ब्लड सेल्स के अलावा डब्ल्यूबीसी यानी वाइट ब्लड सेल्स और कुछ एंजाइम्स भी मौजूद होते हैं जो कि इस ब्लड को साफ करने का और उस ब्लड में मौजूद प्रोटीन और बाकी सारे तत्वों को दोबारा से इस्तेमाल करने का काम करते हैं। जब हमें चोट लगती है, वो कैपिलरीज हमारे शरीर में जो मौजूद है वो टूट जाती है तो हमारे शरीर पे एक लाल रंग का निशान पड़ जाता है और चोट लगने के एक से दो दिन बाद वो निशान ब्लू या फिर पर्पल दिखने लगता है और पाँच से छह दिन बाद वही निशान आपको हरे रंग का दिखता है और आठ से नौ दिन बाद वो निशान येलो या फिर ब्राउन होने लगता है और वो एक आखिरी स्टेज होती है उस चोट की। उसके बाद कुछ टाइम बाद वो निशान मिटने लगता है, जिसका मतलब है आपकी कैपिलरीज फिर से रिकवर हो गई हैं। अब आपकी जो कैपिलरीज है वो बिल्कुल नॉर्मल है, कोई कैपिलरीज फिर नहीं बचती जो टूट चुकी है। तो ये कितनी दिलचस्प बात है ना कि जिस तरीके से गाड़ी खराब होने पे मैकेनिक को फ़ोन करते हैं कि अरे भैया बता दो गाड़ी ठीक होने में कितना टाइम लगेगा और कितनी टाइम से ये गाड़ी पे ये दिक्कतें आ रही हैं, ये सब तो हमको पता रहता है, लेकिन शरीर में क्या हो रहा है, शरीर को तो फ़ोन नहीं करेंगे। तो ये निशान देखकर आप थोड़ा अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये चोट कितनी पुरानी और कब तक ठीक होगी। और ये सब होता है हमारे शरीर के अंदर होने वाली केमिकल रिएक्शंस की वजह से। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें और ऐसे ही दिलचस्प फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। धन्यवाद।